Hi everyone, सभी का welcome है छोटा Packet बड़ा Dhamaka सीरीज़ के क्लास नंबर चार में। थोड़ा सा फनी नाम है इसका, छोटा Packet बड़ा Dhamaka, लेकिन क्लास का जो ऑब्जेक्टिव है ना वो काफ़ी सीरियस है। ऑब्जेक्टिव ये है कि आधा घंटा वीक में आप सीधे सीधे एग्जाम प्रिपरेशन पे देंगे। इस क्लास में छोटा सा आरसी अपने पकड़ते हैं जो पंद्रह मिनट में अपने समेट सके, और पंद्रह मिनट में आरसी इस तरह का होगा कि एग्जाम के लेवल की वोकेबलरी उसमें देखेंगे, वैसे ही आप Grammar कॉन्सेप्ट देखेंगे, और आरसी के लास्ट में पंद्रह मिनट आप क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे मेरे साथ जो कि मेंस लेवल के होंगे इंग्लिश के सेक्शन के। तो वीक में एक दिन इस क्लास को ला रहे हैं, तीन क्लासेस इस पे हो चुकी हैं, आज क्लास नंबर चार है। पिछली क्लासेस को यूट्यूब के होम पेज से, चैनल से जाके आप ज़रूर से कवर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। आरसी पढ़ेंगे पहले, आइए कुछ नया सीखते हैं। स्टूडेंट्स को एग्जाम्स की तैयारी के लिए मॉक टेस्ट पैकेज की ज़रूरत है, तो टेस्ट बुक की सेल एक्टिव हो चुकी है मॉक टेस्ट पासिस पे दो दिनों के लिए, आप इसका फ़ायदा ले सकते हैं। इस सेल में आपको वन ईयर का मॉक टेस्ट पास मिल रहा है टू सिक्सटी नाइन रुपीज़ के मामूली से प्राइस पे, जिसमें आपके सात सौ से ज़्यादा एग्जाम्स के सत्तर हज़ार मॉक टेस्ट इंक्लूडेड हैं। ये एक ही पास लेना है आपको, अलग-अलग नहीं लेने हैं। इसी मॉक टेस्ट पास को आप अपग्रेडेड वर्जन में, प्रो वर्जन में थ्री फिफ्टी नाइन में भी बाय कर सकते हैं, जिसमें आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स भी मिल जाएंगे सभी एग्जाम्स के in the form of mock test. Comment section में लिंक रखा हुआ है। नॉर्मल मॉक टेस्ट पास आपको दिखाएगा टू एटी फोर रुपीज़ का। जैसे ही कोड अप्लाई करेंगे आप वाई टी टेन, ये पास घट के हो जाएगा टू सिक्सटी नाइन का। इसी तरीके से प्रो वर्जन आपको थ्री सेवेंटी नाइन का दिखाएगा, मगर आपको कोड अप्लाई करना है Y T ten and your reduce price would be three fifty nine rupees. Sale का लिंक कमेंट सेक्शन में रखा है। ऑलराइट, कह जी thoroughly review the provided article and select the most appropriate choices as responses to the following questions. कह रहे जी थोरोली रिव्यू करो दिए गए आर्टिकल को, अच्छे तरीके से पढ़ो दिए गए आर्टिकल को और सिलेक्ट करो सबसे अप्रोप्रिएट चॉइसेस को, सबसे सही विकल्पों को अपने रिस्पॉन्स के तौर पे, जवाब के तौर पे दिए गए क्वेश्चंस के लिए। तो आरसी आपको दिख रहा होगा, नीचे इसके मिलेंगे आपको क्वेश्चंस, पहले आरसी को पढ़ना है। आरसी लिखा गया है टेलीकॉम सेक्टर में जो डियोपोली बनी हुई है भारती एयरटेल और रिलायंस जियो के बीच में, और इस डियोपोली के बीच में वोडाफोन इंडिया नाम की कंपनी कैसे बैंकरप्सी की कगार पे है और भारत सरकार का इसमें कितना बड़ा योगदान है वोडाफोन इंडिया के डूबने के लिए। कह रहे जी India telecom sector copes up with languid जो है रेवेन्यूज। थोड़ा थोड़ा करके पढ़ेंगे। कह रहा है इंडिया का जो टेलीकॉम सेक्टर है या टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर है, ये कोप अप विद करता है, ये निपटता है। कोप अप विद करना, किसी चीज़ से निपटना, किसी चीज़ से सामना करना। तो ये सामना कर रहा है, निपट रहा है या जूझ रहा है लैंग्विड रेवेन्यूज़ के साथ में। देखिए लैंग्विड का मतलब होता है पिछड़ू, स्लगिश, स्लो, लिथार्जिक, और रेवेन्यू का मतलब होता है प्रॉफिट या मुनाफा। तो ये सेक्टर जो है ना, मुनाफे में पिछड़ेपन से जूझ रहा है, यानी मुनाफा ज़्यादा इसमें किसी को हो नहीं रहा। अच्छा, ऐसा क्यों हो रहा है भाई? कह रहा है जी एज लगा के, as Reliance Jio and Bharti Airtel industry giants expand their 5G footprints sans an aggressive tariff surge. कह रहे हैं जी एज यानी कि क्योंकि, देखिए एज जो है ना कंजंक्शन, ये काम करती है because का, ठीक है, इसको कभी-कभी सिंस भी लिख देते हैं। कह रहे हैं जी क्योंकि एज या सिंस या because, ये जो दो बड़ी कंपनियाँ हैं एयरटेल और जियो, जो इंडस्ट्री की जायंट्स भी हैं, बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं, जायंट समझते हैं ना, बड़ा कुछ, ये एक्सपैंड कर रही हैं अपने 5G के फुटप्रिंट को, 5G के फील्ड में अपने कदमों के निशान को। और ये कैसे कर रही हैं? ये कर रही हैं सेंस यानी कि विदाउट, बिना किसी एग्रेसिव टैरिफ सर्ज के, टैरिफ में जो है बढ़ावे के। तो ये दोनों कंपनियाँ 5G आपको 4G के रेट पे दे रही हैं, ज़्यादा कुछ पैसा आपसे चार्ज नहीं कर रही हैं, कोई टैरिफ में सर्ज नहीं आया है। जो ढाई सौ रुपये का रिचार्ज होता था महीने का, वही रिचार्ज आप आज भी कर रहे हैं 5G के लिए। इसलिए पूरा टेलीकॉम सेक्टर जो है रेवेन्यूज़ की कमी से जूझ रहा है। टेलीकॉम सेक्टर आपका सब्जेक्ट है, कोप्स अप विद इसकी वर्ब है, लैंग्विड यानी लगड, पीछे रहने वाला, लिथार्जिक, स्लो। भारती एयरटेल और रिलायंस जियो दोनों की कंपनी, दोनों जो कंपनियाँ हैं सब्जेक्ट हैं और इनकी वर्ब है एक्सपैंड, प्लूरल नाउन है इसलिए प्लूरल वर्ब को लगाया गया है। सब्जेक्ट वर्ब को जरूर मैच करना है, ग्रीन कलर में सारे सब्जेक्ट्स मिलेंगे, पिंक कलर में उनकी वर्ब्स मिलेंगी। फुटप्रिंट क्या होता है? आपके कदमों का निशान, फुट का प्रिंट। तो भारती एयरटेल और रिलायंस जियो चाहते हैं कि 5G के फील्ड में इनके कदमों के निशान सबसे आगे हों, 5G सबसे पहले ये सबको ला करके दें, लेकिन ये ला करके दे रहे हैं बिना अपने टैरिफ को बढ़ाए। टैरिफ यानी जो पैसा आप देते हो आ, सिम कार्ड को यूज़ करने का, बात करने का, डेटा को यूज़ करने का। सर्ज का मतलब होता है किसी चीज़ में इंक्रीज या बढ़ावा। तो कोई भी एग्रेसिव बढ़ावा जो है ये नहीं कर पा रहे। सब कुछ समझ में आ गया? चलो, सेंटेंस में गलती है, कितने बच्चों को समझ में आई? देखो यही परीक्षा है आपकी, छोटा सा आर्टिकल पढ़ो लेकिन गलतियों को सही करते जाओ। देखो गलती ये है कि कॉमन सी मिस्टेक जो एग्जामिनर करके देगा आपको, इस फ्रेजल वर्ब को गलत तरीके से यूज करना। ये पाँच छह फ्रेजल वर्ब्स हैं, cope with, deal with, contend with, put up with, grapple with और टैकल विदाउट एनी प्रेपोजिशन। इन सब का मतलब होता है किसी से जूझना, किसी चीज़ को फेस करना, किसी का सामना करना। जैसे आप गरीबी से जूझ रहे हैं ना, तो you are putting up with गरीबी यानी कि पॉवर्टी।
कोई कंपनी अगर घाटे से जूझ रही है, the company is dealing with घाटा यानी कि लॉस। तो इस तरीके से इनको यूज़ करना है। याद रखने वाला क्या है, तीन चीज़ें, इन सब के साथ में विद आएगा लेकिन टैकल के साथ में विद नहीं आता, पहली चीज़। दूसरी चीज़, cope up with, cope up with ऐसी कोई फ्रेजल वर्ब नहीं है, फ्रेजल वर्ब है कोप विद। और तीसरी चीज़, जो अप लगता है वो लगता है पुटअप के साथ में, पुट अप विद। समझ पाए मेरी बात को? तो यहाँ पे जो अप लगा है उस अप को कोप के बाद में नहीं चिपकाना है। तो ये तीन चीज़ें अगर आप याद रखेंगे तो ये सारी फ्रेजल वर्ब्स आपके दिमाग में बैठ जाएंगे। तो गलती क्या है जी, एग्जामिनर ने कोप अप विद लिख करके दिया है, या तो इसको बना दो पुट अप विद और या फिर कोप अप विद का अप यहां से निकाल दो, ठीक है, पुट अप विद लिख दो या फिर, या फिर इस अप को यहां से निकाल दो। चलिए बढ़ेंगे आगे, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, एग्जाम ओरिएंटेड कॉन्सेप्ट है ये। चलिए कह रहे हैं जी, Vodafone Idea financially constrained, trailing in 5G competition, haemorrhaging subscribers to the duopoly. कह रहा है वोडाफोन इंडिया जो है, वोडाफोन और आइडिया, इंडिया नहीं आइडिया, ये जो कंपनी है वोडाफोन आइडिया से मिलके बनी, जो कि फाइनेंशियली कंस्ट्रेंड है। देखिए कंस्ट्रेंड का मतलब होता है सीमित, लगाम लगा हुआ, किसी भी चीज़ के अंदर रिस्ट्रिक्टेड। कह रहे हैं ये वो कंपनी है जो फाइनेंसिस से थोड़ी सी लिमिटेड है, इसमें पैसे की थोड़ी कमी है, और जो ट्रेल कर रही है, ट्रेल का मतलब क्या होता है, पीछे रह जाना, पीछे भागते हुए आना। कह रहे हैं जो ट्रेल कर रही है 5G के कंपटीशन में पीछे रह गई है, और जो हेमरेज कर रही है, देखिए ब्रेन हेमरेज आपने सुना होगा, हेमरेज कई तरह की होती है। हेमरेज का मतलब होता है ब्लड लॉस। अगर बॉडी में से ब्लड निकल रहा है तो आप बॉडी में से हेमरेज कर रहे हो, है ना। ब्रेन हेमरेज में क्या होता है, ब्रेन में से ब्लड लॉस हो जाता है, ब्रेन की कोई वेन फट जाती है। हेमरेज का आसान भाषा में मतलब हुआ ब्लीड करना या लीक करना। ब्रेन में से अगर ब्लड लीक हो रहा है तो ब्रेन हेमरेज हो गया। वैसे ही वोडाफोन आइडिया जो है हेमरेज कर रही है, लीक कर रही है, लूज कर रही है, जैसे खून का कमी हो जाती है बॉडी में से ना, ये लूज कर रही है अपने सब्सक्राइबर्स को जिनके पास इनकी सिम है। और ये किसके सामने हो रहा है, डियोपोली के सामने, दो कंपनियों की दादागिरी के सामने। डियोपोली मतलब दो कंपनियां मिल करके मार्केट को डोमिनेट करें, मोनोपोली मतलब मोनो यानी एक ही कंपनी मार्केट को डोमिनेट करे। तो एयरटेल, भारती और रिलायंस मिल गए, पूरे बाजार को डोमिनेट कर रहे हैं, अपने हिसाब से बाजार को चला रहे हैं, तो इनकी डियोपोली बनी हुई है। समझ में आ रहा है सब कुछ? फाइनेंशियल आर्टिकल है ये। वोडाफोन इंडिया ट्रेल कर रही है कंपटीशन में और लूज कर रही है, हेमोरेज कर रही है, लीक कर रही है या ब्लीड कर रही है, खो रही है अपने सब्सक्राइबर्स को डियोपोली के सामने। सेंटेंस को ध्यान से देखोगे तो क्लासिक एरर मिलेगी आपको एक, सब्जेक्ट होना लेकिन वर्ब का गायब होना।
भाई वोडाफोन आइडिया की वर्ब कहाँ है? अब आप बोलोगे सर दो वर्ब्स हैं, ट्रेलिंग और हेमोरेजिंग, ट्रेल कर रही है और हेमोरेज कर रही है। नहीं, वर्ब की आईएनजी फॉर्म अगर प्रेजेंट टेंस में आएगी तो is am are was were, present में या पास्ट में is am are was were के साथ आएगी। ये जो आप दो देख रहे हो ये दोनों के दोनों बनाए गए हैं इसने प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस एक्शन। और जब भी एग्जामिनर ऐसा करता है आपके किसी भी सेंटेंस में तो उसका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि आप वर्ब को खुद से ढूंढें। देखो ये जो ट्रेलिंग है ना, ट्रेलिंग, इसके आगे अगर आप इज लगा दें तो ये सेंटेंस पूरा हो जाएगा। वोडाफोन इंडिया जो फाइनेंशियली कंस्ट्रेंट है वो ट्रेल कर रही है, पीछे रह रही है फाइव जी के कंपटीशन में। और कैसे पीछे रह रही है भाई? हेमोरेज करते हुए अपने सब्सक्राइबर्स को। ये बन जाएगा पार्टिसिपल। या फिर आप यहाँ पे इज लगा दें और इसको आप पार्टिसिपल बना दें। दोनों में से जो आपको ठीक लगे, जो मीनिंग बिठाना हो आप बिठा सकते हैं। ऐसे क्वेश्चंस में वो आपको हिंट देगा, है ना, दोनों में से एक ही वर्ब बना पाओगे आप, तो वहाँ पे आपको इस तरीके से याद रखना है। सब्जेक्ट आएगा तो भाई साहब वर्ब आएगी, बिना वर्ब के सब्जेक्ट का कोई वजूद अंग्रेजी में नहीं होता। ठीक है, तो सेंटेंस में मैं यहाँ पे इज लगा देता हूँ और इसको पार्टिसिपल बना करके आगे अगले सेंटेंस की तरफ बढ़ता हूँ। कह रहा है allegations of predatory pricing resurface echoing the industry's checkered history. कह रहा है जो एलिगेशंस हैं, आरोप हैं, ब्लेम्स हैं। एलिगेशन समझते हैं ना, आरोप, एक्यूजिशन भी बोलते हैं इसको, जो है प्रेडेटरी प्राइसिंग के। देखिए प्राइसिंग का मतलब होता है किसी चीज़ का दाम सेट करना, प्रेडेटरी मतलब होता है दानवीय। प्रेडेटर कौन होता है? शिकारी। जंगल में शेर एक प्रेडेटर है, सभी जंगल में शेर से हर जानवर डरता है। या आप बोल सकते हैं राइनो है कुछ हद तक, है ना, राइनोसोरस, गेंडा वेंडा जो होते हैं ये, तो ये प्रेडेटर्स होते हैं। तो शिकारी प्राइसिंग कैसी प्राइसिंग हुई कि आप अपनी प्राइसिंग के जरिए छोटी कंपनियों का शिकार करें। कभी तो प्राइसिंग इतनी कम कर दें कि छोटी कंपनियों की दुकान बंद हो जाए, और जब उनकी दुकान बंद हो जाए तो अपना प्राइस इतना बढ़ा दें कि कस्टमर परेशान हो जाए आपसे, उसके पास कोई ऑप्शन ही ना हो। कह रहा जी इस तरह की बदमाशी वाली जो प्राइसिंग है, प्रेडेटरी प्राइसिंग है, ये सारे एलिगेशंस रीसरफेस कर रहे हैं, फिर से उभर करके सामने आ रहे हैं। एक्सपर्ट लोग इन, मतलब ये जो भारती एयरटेल है और जो जियो है, इस पे ऐसे आरोप फिर से लगा रहे हैं। और ये सारा काम कैसे हो रहा है जी? ये सारा काम हो रहा है एको करते हुए, रेजोनेट करते हुए या गूंजते हुए, दोहराते हुए इंडस्ट्री की चेकर्ड हिस्ट्री को, रंगीन जो है इतिहास को। हमारी इंडस्ट्री का, टेलीकॉम इंडस्ट्री का इतिहास ऐसा ही रहा है। कभी बहुत सस्ता हो गया, कभी बहुत महँगा हो गया, कभी करप्शन आ गया, कोई कंपनी पैसा लेके भाग गई, वो यूनिटेक थी उसने टू जी स्पेक्ट्रम में घोटाला कर दिया। तो हमारी हिस्ट्री जो है चेकर्ड है। चेकर्ड का मतलब होता है ब्लैक एंड वाइट, कभी अप कभी डाउन, है ना, अलग अलग तरह की मिक्स्ड। तो ये प्रेडेटरी प्राइसिंग जो है फिर से सामने आ रही है और लोगों को अपनी मिक्स्ड हिस्ट्री जो है टेलीकॉम सेक्टर की भारत में फिर से याद आ रही है।
एलिगेशन सब्जेक्ट है, रीसरफेस यानी फिर से सब सबका सामने आना, किसी चीज़ का सरफेस होना। प्रेडेटरी मतलब शिकारी, एको करना यानी किसी चीज़ को दोहराना, गूंजना। आपने कुछ बोला सामने से फिर आवाज़ आई तो वो एको हो रहा है, रेजोनेट हो रहा है। चेकर्ड हिस्ट्री मतलब जिसमें अप्स एंड डाउन्स दोनों रहे हैं, जिसमें कुछ कभी सुख कभी दुख है ना, इस तरह की हिस्ट्री हमारी रही है। सब कुछ समझ में आ रहा है? कह रहा है government's measures such as favourable spectrum terms and revenue sharing falter in erecting a bulwark against an emerging duopoly. कह रहे सरकार के जो कदम हैं, कैसे कदम भाई, इस तरह के सच एज कि आप फेवरेबल स्पेक्ट्रम टर्म्स रखो, ऐसी स्पेक्ट्रम की टर्म्स रखो जो सबके लिए फेवरेबल हो। जरूरी नहीं है रिलायंस जियो जो है मुकेश अंबानी उसी की कंपनी जो है स्पेक्ट्रम को खरीद पाए, आप इतना ज़्यादा प्राइस रखो, आप फेवरेबल रखो, छोटा मोटा कंपनी भी जो है अपना स्पेक्ट्रम खरीद के बिजनेस चला सके, और रेवेन्यू शेयरिंग भी हो सरकार और कंपनीज के बीच में। कह रहा है ये सारे मेजर्स जो है ना सरकार ले रही है, ये फॉल्टर कर रहे हैं, ये लड़खड़ा रहे हैं, लर्ज कर रहे हैं, और किसमें खड़ा करने में, इरेक्ट करने में, बिल्ड करने में एक बुलवॉक को, एक प्रोटेक्टिव बाउंड्री को, और ये बुलवॉक होगी, प्रोटेक्टिव बाउंड्री होगी एक इमर्जिंग ड्यूओपोली के सामने, उभरती हुई वोडाफोन, एयरटेल और रिलायंस की बदमाशी के सामने। तो सरकार कर तो बहुत कुछ रही है रिलायंस को और भारतीय एयरटेल की ड्यूओपोली को तोड़ने के लिए, सरकार स्पेक्ट्रम का दाम कम रख रही है, रेवेन्यू शेयर कर रही है, लेकिन बावजूद इसके इस ड्यूओपोली के सामने सरकार लड़खड़ा रही है कि वो एक प्रोटेक्टिव वॉल यानी बुल वॉक को इरेक्ट कर सके। थोड़े अच्छे लेवल के वर्ड्स हैं, घबराना नहीं है, सिखाने की कोशिश कर रहे हैं आपको। गवर्नमेंट मेजर्स की वर्ब है फॉल्टर। इरेक्ट करना यानी किसी चीज़ को बिल्ड करना, किसी बिल्डिंग को खड़ा करना, किसी बोर्ड को खड़ा करना, इमारत को, स्कूल को बिल्ड, समझ गए ना, स्ट्रक्चर को खड़ा करने के लिए इरेक्ट नाम के वर्ड को यूज़ किया जाता है। ठीक है, अगर आप अपना घर बना रहे हैं ना तो आप बोल सकते हैं, मान लीजिए थर्ड फ्लोर फ्लोर बना रहे हैं अपने घर में, तो आप बोल सकते हैं we are erecting a structure at the third floor of our house. हम खड़ा कर रहे हैं एक स्ट्रक्चर को, ढांचे को हमारे घर की तीसरी मंजिल पे। बुलवॉक क्या होती है? राजा लोग जो किला बनवाते थे उसके चारों तरफ एक प्रोटेक्टिव दीवार बनाते हैं, जिसपे दूसरा कोई दूसरा कोई दुश्मन सिपाही हो पहले उस दीवार को क्रॉस करे फिर अपना जो है किले में घुसे। अंग्रेजी में इसको बुलवॉक और रैम्पार्ट दोनों वर्ड से बताया जाता है। ठीक है, तो सरकार भी बनाने की कोशिश कर रही है लेकिन कोई रैम्पार्ट को, बुलवॉक को नहीं बना पा रही। कह रहे structural changes like curbing spectrum cost और slashing government revenue shares are complicated by the settled position after intense litigation. कह रहे बुनियादी बदलाव जो आ रहे हैं, जो सरकार ला रही है, जैसे कि स्पेक्ट्रम कॉस्ट को कम करना है ना, फोर जी फाइव जी का जो है उसका स्पेक्ट्रम के दाम को कम करना, और कम करना, स्लैश करना, कटौती करना सरकार के रेवेन्यू शेयर में। कह रहा है ये सारे चेंजेस जो है ना ये और कॉम्प्लिकेटेड हो गए हैं, ये और पेचीदा हो गए हैं, कॉम्प्लेक्स हो गए हैं, और किसके द्वारा? उस सेटल्ड पोजीशन के द्वारा, सेटल किए गए स्थिति के द्वारा जो आई है एक बहुत गहन, बहुत इंटेंस, बहुत गंभीर लिटिगेशन के बाद में, कोर्ट केस के बाद में।
तो सरकार ने वोडाफोन पे पहले टैक्स लगाया, वोडाफोन जो है इंटरनेशनल कोर्ट में गई, फिर अपनी जो है सुप्रीम कोर्ट के पास गई कि ये टैक्स जो है सरकार ने गलत लगाया। फिर सुप्रीम कोर्ट ने वोडाफोन के पक्ष में फेवर, फेवर में फैसला दिया, लिटिगेशन खत्म हो गया। लेकिन अब यही वोडाफोन पैसे की कमी से जूझ रही है और सारा जो मामला है ना वो कॉम्प्लिकेटेड हो गया है, क्योंकि वोडाफोन तो सरकार के खिलाफ केस जीती है, तो सरकार इसको क्यों हेल्प करेगी भाई। तो यही कह रहा है सरकार करना तो बहुत कुछ चाहती है, लेकिन सब कुछ कॉम्प्लिकेटेड हो गया क्योंकि दोनों कंपनियां, सरकार और ये जो वोडाफोन कंपनी है, ये दोनों कोर्ट कचहरी के चक्करों में पड़ी हुई थी। सेटल्ड पोजीशन की वजह से वोडाफोन को ज़्यादा फायदा नहीं मिलेगा। सेटल्ड पोजीशन ये है कि सरकार गलत थी, वोडाफोन जो अपनी बात कर रही थी वो बात उसकी सही थी। स्ट्रक्चरल चेंजेस की वो है आर कॉम्प्लिकेटेड। कॉम्प्लिकेट करना किसी चीज़ को कॉम्प्लेक्स बनाना, कर्व करना यानी कंट्रोल करना, रेन इन करना किसी चीज़ को नियंत्रण में लाना, और स्लैश करना यानी किसी चीज़ को काट छांट करके कटौती करना, डिक्रीज करना, रिड्यूस करना। ठीक है, लिटिगेशन होता है कोर्ट कचहरी की प्रोसीडिंग्स, लीगल प्रोसीडिंग्स को लिटिगेशन बोलते हैं। चलिए, ये आपका पहला पैराग्राफ था, मेरे ख्याल से अच्छी खासी मेंटल एक्सरसाइज हो गई होगी। अब आ जाओ सेकंड पैराग्राफ पे, सरकार अब क्या कर सकती है। कह रहा है the telecom industry treads a precarious tight rope, negotiating between exorbitant radio frequency fees as well as accessible bandwidth for end users. कह रहा है हमारा जो टेलीकॉम इंडस्ट्री है ना, ये ट्रेड करता है, ये वॉक करता है। ट्रेड का मतलब होता है धीमे धीमे वॉक करना, चार किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलते हो ना आप, टहलते हो, टहलने को बोलते हैं ट्रेड करना। तो टेलीकॉम इंडस्ट्री जो है टहलती है, ट्रेड करती है एक बहुत ही प्रिकेरियस, बहुत ही खतरनाक टाइट रोप पे, रस्सी पे। आपने वो देखे होंगे कई बार करतब वाले आते हैं गलियों में, वो दो रस्सियों को बांधेंगे और उस पर एक छोटा सा बच्चा होगा, टाइट रोप के ऊपर चल के दिखाएगा आपको, फिर वो पैसे लेंगे आपसे दस रुपये, पाँच रुपये, बीस रुपये, है ना, जो आप डोनेट कर सकें। तो कह रहे हैं वैसे ही टेलीकॉम इंडस्ट्री भी उस छोटे बच्चे की तरह कर्तव्य कर रही है, बहुत ही पतली सी रस्सी के ऊपर चलने का काम कर रही है, बड़ा रिस्क भरा जो अपना ऑपरेशन चला रही है। और ये कैसे कर रही है टाइट रोप पे काम? निगोशिएट करते हुए, मोल भाव करते हुए दो चीज़ों के बीच में। पहला है exorbitant radio frequency fees. Exorbitant मतलब ज़रूरत से ज़्यादा महंगा, रेडियो फ्रीक्वेंसी फीस मतलब स्पेक्ट्रम का चार्ज जो सरकार इनसे लेती है। और साथ ही साथ दूसरी कौन सी चीज़ है? एक्सेसिबल बैंडविड्थ, ऐसी बैंडविड्थ, ऐसा नेटवर्क जो एक्सेसिबल हो, जिसको लोग फ़ायदा ले सकें एंड यूजर्स के लिए, आपके और हमारे लिए। तो सरकार का जो हाई स्पेक्ट्रम प्राइस है वो भी सरकार को देना है इनको, जो सरकार एग्जॉर्बिटेंट इन पे टैरिफ लगाती है। दूसरा, उस टैरिफ को देने के बाद में आपको और हमको अच्छी डेटा की और वॉइस क्वालिटी की सर्विसेज भी देनी है। सरकार को बहुत पैसा दे देंगे तो हमारी सर्विसेज कम हो जाएंगी, लेकिन वो भी नहीं चाहते हैं ये हमारी सर्विसेज कम हो, तो दोनों के बीच में निगोशिएट करते रहते हैं ये। इस तरीके से टाइट रोप पे ये ट्रेड कर रहे हैं। समझ गए ना, पीछे से भी माल महंगा आ रहा है और आगे आपको सस्ता देना है, तो इस प्रेशर के अंदर ये पड़े रहते हैं टेलीकॉम इंडस्ट्री वाले। इंडस्ट्री की वो है trades, tread a tight rope, इस पर बहुत सारी ईडियम्स बनती हैं, वो आपको मैं दिखा देता हूँ अभी। प्रिकेरियस का मतलब होता है रिस्की, डेंजरस, है ना, जिसमें खतरा हो, तो ये खतरे भरी जो है टाइट रोप, टाइट रोप पे चलते हैं।
एग्जॉर्बिटेंट मतलब बहुत महंगा, ज़रूरत से ज़्यादा महंगा। सौ रुपये की चीज़ अगर हज़ार रुपये में आपको मिले तो एग्जॉर्बिटेंट प्राइसेस कहलाएंगे। अच्छा, एंड यूजर्स मतलब जो एंड में यूज़ करे किसी भी चीज़ को, यानी जो उपभोक्ता होता है, जो कंज्यूमर होता है, एंड यूज़र कहलाता है। टाइट रोप पे ये सारी ईडियम्स बनती हैं। वॉक या ट्रेड अ टाइट रोप, दो चीज़ों को बैलेंस करना, ना तो इस तरफ गिर सकते ना उस तरफ गिर सकते, बैलेंस करके आपको चलना है। इसको walk on a thin line भी बोलते हैं। Walk on a tight rope and walk on a thin line, पतली सी रेखा पे लाइन पे चलना एक ही बात है। फिर देखो walk on egg shells. Egg shell क्या होती है? अंडे के छिलके या उसकी शेल, अगर आप उन पे चलोगे तो आवाज़ आएगी आपको। तो वॉक ऑन एग शेल्स का मतलब होता है टू प्रोसीड केयरफुली, किसी भी काम में बहुत सावधानी से आगे बढ़ना कि आवाज़ ना हो। और किस लिए केयरफुली? कि not to offend any parties. फूंक फूंक के कदम रखना कि किसी को आप इन्वॉल्व पार्टी जो है किसी भी मामले में गुस्सा ना हो जाए। तो आप वॉक ऑन एग शेल्स करते हो, अंडे के छिलकों पे चल रहे हो और आवाज़ नहीं होने दे रहे हो पाँवों की, फिर भी, है ना। चलिए फिर बनती है टॉक द टॉक और walk the walk. Talk the talk का मतलब होता है बड़ी बड़ी बातें करना, है ना, अनप्रूवन है जो, मैं ऐसा कर देता हूँ, मैं ऐसा कर सकता हूँ, ऐसा कर दिया, बस बड़ी बड़ी बातें। और वॉक द वॉक का मतलब होता है बातें जो की है बातों पर खरा उतरना, ठीक है। बहुत प्यारी ईडियम्स हैं ये। टॉक द टॉक मतलब आप टॉक को ही टॉक कर रहे हो, बस बातों की बात ही कर रहे हो। वॉक द वॉक में क्या कर रहे हैं, जो बात आपने की है उस वॉक को आपने वॉक करके दिखाया। आपने बोला मैं ऐसा कर सकता हूँ और आपने एक दिन करके भी दिखा दिया, तो आपने वॉक द वॉक किया, बात पे खरे उतरे। स्लीप वॉक या केक वॉक दोनों एक दूसरे के सिनोनिम है। देखिए स्लीप मतलब नींद, वॉक मतलब चलना। कोई ऐसा काम जो आप नींद में भी कर लें, जैसे आप टीचर हैं इंग्लिश के, आपको नींद में से भी उठा करके पूछा जाए कि इस सेंटेंस में क्या हो गया, तो आप नींद में बता देंगे कि ये हुआ। मैथ्स के टीचर हैं तो नींद में बता देंगे कि इसमें ये वाला कॉन्सेप्ट लगेगा। एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं आपको। अगर आप एक बहुत अच्छे मैकेनिक हैं तो आपको जैसे नींद में से कोई उठा के पूछे कि यार ये एसी सही करने क्या प्रॉब्लम है, आप उसको हाथ ला के बता देंगे कि इस एसी में ये दिक्कत है। तो स्लीप वॉक और केक वॉक का मतलब होता है very easy task, very easy task for someone, मतलब वो नींद में भी उठा के कर दोगे तब भी वो वॉक करके इस काम को पूरा करके दिखा देगा। लास्ट में है जी walk of life. Walk of life का मतलब होता है डिफरेंट या डिफरेंट छोड़ो, a particular status, status of society या इन सोसाइटी। जैसे आप एक स्टूडेंट हैं, आप अलग वॉक ऑफ लाइफ में हैं, आप ज़िंदगी के अलग वॉक में हैं, अलग चाल में हैं। आपकी चाल क्या है ज़िंदगी की, आप स्टूडेंट हैं, ज़्यादा आपको खर्चा नहीं करना होता, आप ज़्यादा कमाते भी नहीं हैं, किसी पर डिपेंडेंट है। लेकिन एक नौकरी पेशा पर्सन है, उसकी अलग वॉक ऑफ लाइफ है। एक रिटायर्ड पर्सन है, उसकी अलग वॉक ऑफ लाइफ है। अनएम्प्लॉयड है, उसकी अलग वॉक ऑफ लाइफ है। रिक्शा वाला है, उसकी अलग वॉक ऑफ लाइफ है। डॉक्टर है, उसकी अलग वॉक ऑफ लाइफ है। तो people are, people belong to different walks of life in society, अलग अलग पर्टिकुलर स्टेटस या स्ट्रेटा से आते हैं। किसी की इनकम पाँच हज़ार है, किसी की इनकम पचास हज़ार है, है ना। सारी याद हो गई, दिमाग में बैठ गई, बड़े आगे चलो।
आगे कहता है, कह रहा है जी, कह रहा है the burgeoning data consumption and sagacity derived from historical spectrum bids alleviate the pressure on both ends. कह रहा है जो बढ़ता हुआ डेटा कंजम्पशन है, बर्जनिंग मतलब बढ़ता हुआ, थ्राइविंग, ग्रोइंग, प्रॉस्परिंग, कह रहा है जो डेवलप होता हुआ बढ़ता हुआ जो डेटा का कंजम्पशन है और जो सगैसिटी है, सगैसिटी मतलब अंडरस्टैंडिंग, इंसाइट, समझ, और ये सगैसिटी वो है जो डिराइव की गई है, जो निकाली गई है हिस्टोरिकल स्पेक्ट्रम बिड से। ऐतिहासिक तौर पे स्पेक्ट्रम के बिड्स में क्या-क्या हुआ है ना, टू जी घोटाला हुआ, टू जी की बिड हुई, फिर थ्री जी के अंदर बहुत महँगा था, फोर जी कोई ले ही नहीं पाया बहुत दिनों तक। कह रहा है ये दोनों चीज़ें जो है ना, ये एलिविएट करती हैं, कम करती हैं, आसान बनाती हैं प्रेशर को दोनों ही एंड्स पे, सरकार के एंड पे भी और हमारे एंड पे भी। कह रहा है और ये कैसे हो रहा है, unlike the situation a decade ago, उस सिचुएशन से बिल्कुल उल्टा जो एक डेकेड अगो पहले हुआ करती थी। डेकेड मतलब दस साल। सेंटेंस का मीनिंग समझो, भले ही आज वोडाफोन जैसी कंपनियाँ सरकार और यूजर्स के बीच में पिस गई हैं, सरकार को खूब पैसा देना है और यूजर को कम से कम पैसों में अच्छी से अच्छी सुविधाएँ देनी है। कह रहे लेकिन ये फिर भी जो प्रेशर है ना, ये कम है, कम है अभी भी। और किससे कम है? एक दशक पहले जो हुआ करता था। और क्यों कम है? क्योंकि हमने देखा कि डेटा का कंजम्पशन बहुत बढ़ रहा है, इससे कुछ फ़ायदा ही कमा रही है और इनको समझ भी है, सगैसिटी भी है इनको भी और सरकार को हिस्टोरिकल स्पेक्ट्रम बिड्स में क्या-क्या हुआ। तो थोड़ी सी सरकार भी लाइन पे है, थोड़ा हेल्प, हेल्प करती है इन कंपनीज को, ज़्यादा इनसे पैसे उतने ज़्यादा नहीं ले रही है ना, और थोड़ा डेटा कंजम्पशन से इनको फ़ायदा मिल रहा है, तो इसलिए प्रेशर है लेकिन फिर भी कम है दस साल पहले जो हुआ करता था उसके मुकाबले। कंजम्पशन और सगैसिटी दोनों की वर्ब है एलिविएट। एलिविएट करना किसी चीज़ को नर्म या धीमा बनाना, मंदा बनाना, ठीक है। जब आप पेन किलर लेते हो तो पेन को एलिविएट करते हो, जब आप पढ़ाई करते हो तो आप अपने अज्ञानता को, इग्नोरेंस को एलिविएट करते हो। सगैसिटी मैंने बता दिया ना, समझ को, विजडम को बोलते हैं किसी चीज़ से जो आप डिराइव करते हैं। चलिए कह रहे जी state intervention instigates consolidation but the more pressing concern is the government's unwavering insistence on immediate, immediate telecom revenue realisation. फिर कह रहा है जी अब दिक्कत एक ही है, स्टेट का जो इंटरवेंशन है, सरकार की जो दखल अंदाजी है इस सेक्टर में, सरकार की एक ही प्रॉब्लम है, सरकार क्या कहती है हमें बहुत मोटा पैसा चाहिए स्पेक्ट्रम में, मतलब इतना मोटा पैसा चाहिए कि आप दस साल तक उस पैसे को पब्लिक से लेने में ही आप निकाल दो, अपना ब्रेक इवन लाने में। कह रहे स्टेट की जो इंटरवेंशन है वो इंस्टिगेट करती है कंसोलिडेशन को। कंसोलिडेशन का मतलब होता है किसी भी कंपनी का आगे बढ़ने से रुकना, दूसरी कंपनी से साथ मिल जाना, जैसे वोडाफोन आइडिया मिल गए, है ना। कंसोलिडेट कर रहे हैं, ये अपनी जगह को मजबूत बनाने की कोशिश कर रहे हैं, आगे का नहीं सोच रहे हैं, अपना आज जो है प्रेजेंट को सुधारने की कोशिश कर रहे हैं। तो सरकारी प्रेशर की वजह से ज़रूर कंसोलिडेशन बाजार में आता है, इससे इंस्टिगेट होता है, लेकिन इससे भी बड़ा प्रेसिंग जो कंसर्न है, इससे भी ज़्यादा दबाव डालने वाला, प्रेस करने वाली जो चिंता है, वो है सरकार की ना हिलने वाली, ना झुकने वाली अनवेवरिंग इंसिस्टेंस या आग्रह। इंसिस्टेंस का मतलब होता है किसी चीज़ के ऊपर आप जिद में आ जाते हो, आग्रह करने लगते हो कि ये चाहिए ही चाहिए। तो सरकार जो अनवेवरिंग इंसिस्टेंस रखती है, अनवेवरिंग समझ गए ना, जो वेवर ना करे, जो हिलने का नाम ना ले। तो ये आग्रह कौन सा है? ये आग्रह है फटाफट से या इमीडिएट से टेलीकॉम के रेवेन्यू का रियलाइजेशन। आज ही के आज हमें पैसा चाहिए, महँगा भी बेचेंगे और आज ही लेंगे, पैसा भी आज ही लेके जाएँगे। ये ज़्यादा बड़ा कंसर्न है टेलीकॉम कंपनीज के लिए। और ये कैसे? Leaving a debilitating effect over the broader economy. सरकार ये जो काम करती है, ये करती है लीव करते हुए एक अपाहिज बनाने वाले, डेबिलिटेट करने वाले इफेक्ट को, प्रभाव को पूरी अर्थव्यवस्था में। समझ गए सेंटेंस? मुश्किल तो नहीं लग रहा ना भाई? रिपीट कर देता हूँ। सरकार की इंटरवेंशन जरूर कंपनीज को आगे बढ़ने से रोकती है, कंसोलिडेट करवाती है, लेकिन उससे भी बड़ी समस्या ये है कि सरकार अड़ी रहती है हमेशा अनवेवरिंग फॉर्म में कि हमें तो पैसा जो चाहिए ज़्यादा वाला भी वो आज ही चाहिए, ऐसा नहीं दो साल में किस्तों में दे देना, नहीं नहीं नहीं, तुम दस साल में कंज्यूमर से लेना धीरे धीरे करके, हमें तो आज दे दो। तो ये जो काम करती है ना सरकार पैसे के लिए, वो बड़ा डिबिलिटिंग इफेक्ट डालती है, अपाहिज बनाने वाला असर डालती है हमारी इकॉनमी पे। स्टेट इंटरवेंशन जो है इसकी वो है इंस्टिगेट्स, इंस्टिगेट करना यानी भड़काना। कंसोलिडेशन आपको समझा दिया। कंसर्न की वो है इज, बट जो है, बट ये एक फैन वॉइस कंजंक्शन है, और फैन वॉइस कंजंक्शन जो होती है कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, हमेशा अपने पहले कॉमा लेती है। फॉर एंड नॉर और येट बट और क्या है सो, ठीक है, फैन वॉइस। इंसिस्टेंस का मतलब होता है आग्रह, हमेशा आग्रह जिस भी चीज़ का करेंगे आप ऑन लगा के बताएँगे। I insist on your coming to the party, मैं आग्रह करता हूँ आप पार्टी में आएँ, ठीक है। प्रेसिंग मतलब दबाव देने वाला, और अनवेवरिंग मतलब जो मानने का नाम ना ले, जो यील्ड करने का, सरेंडर करने का नाम ना ले, रेजोल्यूट हो, एकदम अनशेकन हो। कह रहा है जी acknowledging telecoms pivotal economic role akin with energy, the government should draw insights from the price distortions in electricity industry. Acknowledge करते हुए, मानते हुए, समझते हुए, स्वीकार करते हुए टेलीकॉम के बहुत ही इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक रोल को, पिविटल मतलब इंस्ट्रूमेंटल, कंड्यूसिव, वेरी इंपॉर्टेंट, कह रहा है मानते हुए टेलीकॉम के इकोनॉमिक रोल को जो बड़ा पिविटल है और जो बिल्कुल सिमिलर है, अकिन विद है एनर्जी सेक्टर के।
कह रहे सरकार को ना इस चीज़ को करते हुए ड्रॉ करना चाहिए इनसाइट्स को, सरकार को निकालना चाहिए विजडम को, समझदारी को। और किससे? प्राइस डिस्टॉर्शन से। डिस्टॉर्शन मतलब तोड़ मरोड़, प्राइस मतलब दाम, जो सरकार ने किया था इलेक्ट्रिसिटी की इंडस्ट्री में। तो जो गलती सरकार करती आई है साठ सत्तर सालों से इलेक्ट्रिसिटी में, अब जाकर के इन्होंने सही की है, वो प्राइस डिस्टॉर्शन जो है ना, वहाँ से सरकार को समझ लेनी चाहिए कि कहीं टेलीकॉम में वो गलती ना हो जाए। और ये वही प्राइस डिस्टॉर्शन हैं इलेक्ट्रिसिटी इंडस्ट्री में that have throttled private investment, जिन्होंने थ्रोटल करके रखा है, रोक करके रखा है, गला घोट के रखा है इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को। अब जाके एक अडानी आया, समझे? तो इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में क्या होता है, इलेक्शन आया, बिजली सस्ती, कभी सौ सौ जो है यूनिट बिजली की मुफ्त, अभी भी कर रही है सरकारें, पहले बहुत करती थी। तो इतना पंगा लेती थी सरकार इलेक्ट्रिसिटी इंडस्ट्री के अंदर कि प्राइस डिस्टॉर्ट हो जाता था और एक भी आदमी प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट जो है इस सेक्टर में नहीं करता था। तो कम से कम वहीं से समझ ले लो कि आप जो है स्पेक्ट्रम के अंदर या टेलीकॉम सेक्टर के अंदर स्पेक्ट्रम मार्केट में इस तरह का डिस्टॉर्शन मत करने, मत होने देना। कहीं ऐसा ना हो यहाँ से भी सिर्फ बी एस एन एल रह जाए और बाकी सब भारती वारती वोडाफोन वोडाफोन जो है पैकिंग करके निकल जाएं। गवर्नमेंट की वो है should draw. Draw insights का मतलब है समझदारी को किसी चीज़ में से निकालना, समझदारी भरा लेसन निकालना। इनसाइट मतलब अंदर की साइट, यानी किसी चीज़ के अंदर की अंडरस्टैंडिंग। अकिन जो है, अकिन हमेशा अपने साथ में टू लेता है, याद है ना, जानबूझ के गलती की गई है, अकिन टू सिमिलर टू, कभी भी आप अकिन विद जो है ऐसा नहीं लिखते हैं। चलिए, डिस्टॉर्शन मतलब तोड़ मरोड़, फॉल्सिफिकेशन, मिसरिप्रेजेंटेशन, कभी बढ़ा दिया कभी घटा दिया अपने हिसाब से। थ्रोटल करना यानी किसी चीज़ को रोक के रखना, गला घोट के रखना, किसी चीज़ का दबा के रखना। Solutions need to be sought within the judicial constraints on pricing natural resources, letting the industry to burgeon on its own. जो भी सॉल्यूशन सरकार लाएगी वो कोशिश की जानी चाहिए सीख करने की, उनको ढूंढा जाना चाहिए या ढूंढने की कोशिश की जानी चाहिए। They need to be sought. Seek की थर्ड फॉर्म है सॉट, सीख मतलब ढूंढना। ये सारे सॉल्यूशन जो हों ये हों जुडिशियल कंस्ट्रेंट्स में, न्यायिक जो है लिमिट्स के अंदर ही हों, ठीक है। कुछ ऐसा ना हो जो इलीगल हो जाए, सरकार को लीगल काम ही करना है। और ये सब का सब वो प्राइस करने पे नेचुरल रिसोर्सेज को, है ना, स्पेक्ट्रम एक नेचुरल रिसोर्स है, इसका प्राइसिंग भी सही तरीके से करना जरूरी है। और ये सारा काम हो लेट करते हुए, अलाउ करते हुए इस इंडस्ट्री को कि ये बर्जन करे, ग्रो करे, प्रॉस्पर करे, थ्राइव करे अपने आप से ही, ऑन इट्स ऑन। तो बहुत सस्ता भी नहीं करना, नहीं तो फिर वो ए राजा वाला काम हो जाएगा, कनिमोझी वाला, टू जी घोटाला हो जाएगा। बहुत महंगा भी नहीं रखना। तो बिल्कुल एकदम कानून की सीमाओं में रहते हुए इसका प्राइस आप डालो स्पेक्ट्रम का सही से, ताकि इंडस्ट्री जो है आगे ग्रो कर सके, अपने आप से आगे बढ़ सके। सॉल्यूशंस की वर्ब है नीड। अच्छा, कंस्ट्रेंट मतलब रुकावट या लिमिट्स, जुडिशियल कंस्ट्रेंट्स मतलब न्यायिक जो है लिमिट्स हैं ना, सीमाएं हैं। वर्जन करना, आगे बढ़ना आप समझते ही हैं। सेंटेंस में एक एरर है, अगर ढूंढ पाओ तो बताना।
लास्ट वाला करवा देता हूँ, फिर इस सेंटेंस की एरर जो आपको मैं आपसे शेयर करता हूँ। कोशिश करो जिसको मिल रही है, डालना कमेंट्स में। कह रहा है embracing unbridled pricing emerges as the linchpin. कह रहे जी एम्ब्रेस करना, गले लगाना या एक्सेप्ट करना, अपनाना बेलगाम प्राइसेस को। अनब्रिडल्ड मतलब जिसपे कोई लगाम ना हो। भाई भारती जो है और जियो जो है मिल करके लगाम लगा के बैठे हैं, प्राइसेस बढ़ने नहीं दे रहे ताकि वोडाफोन खत्म हो जाए। कह रहा है जी ये काम आपको बंद करना होगा, प्राइसेस वही रखो जो जरूरी है कंपनी को ग्रो करने के लिए, यानी डेटा को महँगा कर दो, कॉलिंग को महँगा कर दो। कह रहा बस यही एक सोल्यूशन है जो इमर्ज होता है लिंच पिन के तौर पे। लिंच पिन क्या होती है जी? पहिया आपने देखा है ना, धुरी, उसकी धुरी में जो पिन लगी होती है, एंगल लगी होती है, उसको बोलते हैं लिंच पिन, जिसके ऊपर पहिया घूमता है, जो पहिए के घूमने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है। तो कह रहे जी इम्ब्रेस करना बेलगाम प्राइसेस को ही इमर्ज होता है सबसे ज़रूरी चीज़ के तौर पे, पहिए की धुरी के तौर पे, की स्टोन भी बोलते हैं, बैकबोन भी बोलते हैं। और ये कैसे होगा? इंश्योर करते हुए एक सेल्फ रेगुलेटरी ट्रेजेक्ट्री को पूरे सेक्टर के लिए। इंश्योर करना, सुनिश्चित करना, सेल्फ रेगुलेटिंग मतलब खुद को रेगुलेट करने वाली, ट्रेजेक्ट्री मतलब ग्रोथ का रास्ता, ग्रोथ का पाथ, कंपनियाँ ऐसे जाएँगी कि ऐसे जाएँगी, ये ट्रेजेक्ट्री होंगी इनकी पूरे सेक्टर के लिए। तो आज नहीं तो कल सब चीज़ों के दाम बढ़ेंगे, डेटा का, वॉइस का बढ़ने ही वाला है। बस ये जो वोडाफोन और जियो हैं कोशिश कर रही हैं, सॉरी वोडाफोन और जियो और जो, जो है एयरटेल है, ये कोशिश कर रहे हैं कि पहले वोडाफोन ख़त्म हो जाए, वोडाफोन पैकिंग करके चला जाए भारत से, है ना, फिर उसके बाद ये मनमाने दाम लेंगे आपसे। तो कह रहा है जी उसका वेट मत करो आप, जो सही दाम है वो आज ही लेना शुरू कर दो कस्टमर से, ताकि कंपनियाँ डूबना बंद हों और ये सेक्टर ग्रो करे अपने आप में। ड्यूओपोली बना करके एक कंपनी को डुबा करके फिर लोगों से आप मनमाने दाम लो, ये स्ट्रेटेजी भी ठीक नहीं है। आज की डेट में दुनिया में सबसे सस्ती कॉलिंग और डेटा हम इंडियंस एंजॉय कर रहे हैं, ये वाइबल नहीं है लॉन्ग टर्म में। आज नहीं तो कल कंपनियों को सही दाम बढ़ा करके हमसे पैसा लेना होगा। चलिए एम्ब्रेसिंग की वर्ब है इमर्जिस, अनब्रिडल्ड मतलब अनफेटर्ड, रैम्पेंट या अनचेक्ड, जिस पे कोई लगाम ना हो, कोई समझ गया ना। लिंच पिन, की स्टोन, बैकबोन, सबसे ज़रूरी चीज़ जिस पे पहिया घूमता है वो कहलाती है लिंच पिन, की स्टोन भी बोलते हैं। चलिए जब क्वेश्चंस पे आएँगे सीधे, मेरे ख्याल से आर्टिकल आपको समझ में आ गया होगा, मज़ा भी आया होगा। इस जो सेंटेंस में गलती थी वो गलती थी लेट से। लेट करके आप किसी को भी अलाउ या परमिट करते हैं, लेकिन वर्ब की बेस फॉर्म में। तो let the industry to burgeon नहीं, टू वर्जन नहीं, let the industry burgeon. अगर टू वर्जन लिखना है, बेस फॉर्म की जगह टू इन्फिनेटिव लगाना है, तो फिर लेट की जगह पे अलाउ का इस्तेमाल करें, अलाउइंग, ठीक है, या परमिट का इस्तेमाल करें, परमिटिंग। तो अलाउ परमिट के साथ में वर्ब की टू इन्फिनेटिव आएगा, लेट के साथ में वर्ब की बेस फॉर्म आती है बिना टू के। कॉन्सेप्ट बहुत बार कर चुके हैं, वही वाला कॉन्सेप्ट है। अब जल्दी से आओ अपने क्विज पे, सभी क्वेश्चंस को हमें सॉल्व करना है। सबसे पहले पूछ रहा है जी वो ऑल्टरनेटिव सेलेक्ट करो जो आपको सेंट्रल आइडिया या थीम बताता हो इस पैसेज की। देखो क्वेश्चन को करने की जल्दबाजी मत करो, ये बाद में पढ़ लेना, पहले तो मुझे आप अपनी समझ से बताओ ये आर्टिकल किसके बारे में था। क्या ये वोडाफोन के बारे में था?
कुछ हद तक था। क्या ये जियो और एयरटेल की ड्यूओपोली के बारे में था? कुछ हद तक था। क्या ये सरकार के बारे में था? हाँ जी, उसके बारे में भी था कुछ हद तक। क्या ये इंडिया की टेलीकॉम हिस्ट्री के बारे में था? क्या ये इंडिया के टेलीकॉम टेलीकॉम जो है इंडस्ट्री, उसके अंदर जो चुनौतियाँ हैं, जो चैलेंजेस हैं, जो परेशानियाँ हैं, उसके बारे में था? या फिर ये था स्पेक्ट्रम के हाई प्राइसेस के बारे में? देखो, सब चीज़ों के बारे में था, लेकिन सेंट्रल थीम इस आर्टिकल की थी कि भारत में टेलीकॉम सेक्टर में क्या चुनौतियाँ हैं। उन चुनौतियों में सब चीज़ें इसने बता दी। सरकार पैसा मांगती है, बहुत पैसा मांगती है, लोग सस्ता डेटा चाहते हैं कंपनियों से। रिलायंस और एयरटेल ने अपना ड्यूओपोली बना रखा है, वोडाफोन बीच में पिसा हुआ है, ये सब चीज़ें हैं। लेकिन मेन जो आर्टिकल है वो बताता है कि सर, हमारे टेलीकॉम सेक्टर में क्या-क्या चीज़ें, चैलेंजेस जो हैं इमर्ज कर रहे हैं, है ना, हम देख रहे हैं उनको। तो अगर आप इन पांचों को देखोगे तो एक ही आपका आंसर बनेगा। आंसर बनेगा जी the need for structural structural changes to address industry challenges. Structural changes की जो ज़रूरत है हमारे इस सेक्टर में, ताकि इस टेलीकॉम इंडस्ट्री के चैलेंजेस को हम दूर कर पाएँ। बाकी सब चीज़ें सेंट्रल आइडिया नहीं है, जरूर इनको डिस्कस किया गया था, but they are not the theme of the passage. तो ऐसे आपको थीम निकालनी होती है। पहले खुद से सोचो कि मेरे हिसाब से क्या होगी, फिर एक आंसर जो आपको पहला वाला हिट करे ना, हिट फर्स्ट वाला, वही आपका आंसर बन जाएगा। ठीक है, इसमें ज़्यादा दिमाग लगाओगे तो कन्फ्यूजन उतनी ज़्यादा होती है। मैं जनरली पहला जो मुझे हिट करता है उसको आंसर बना देता हूँ। भाई दस में से नौ बार अगर आपकी थीम ऐसे सही निकले तो यही सही तरीका है क्वेश्चन को सॉल्व करने का। चलो अब आ जाओ सेकंड पे। प्राइमरी चैलेंज क्या फेस किया जा रहा है वोडाफोन इंडिया के द्वारा करंट लैंडस्केप में, जैसा कि पैसेज में हाईलाइट किया है। देखो वोडाफोन के कई चैलेंज बताए हैं। एक चैलेंज ये बताया है कि सरकार बहुत स्पेक्ट्रम का पैसा मांग रही है। दूसरा चैलेंज ये बताया इसके पास पैसे की खुद के पास कमी है। तीसरा चैलेंज ये बताया कि जियो और भारती मिलकर के इसको दबा रहे हैं, है ना। अब इनमें से जो जो चैलेंज इसमें आएंगे वो अपना आंसर बन जाएंगे, एक ही आना चाहिए। Lack of technological innovation, Vodafone के पास टेक्नोलॉजी बहुत कम है, गलत बात। वोडाफोन तो बाहर की कंपनी है, जियो और एयरटेल भारती से काफ़ी अच्छी टेक्नोलॉजी वोडाफोन के पास है, तो इनोवेशन की कोई कमी नहीं है, टेक्नोलॉजी में ये सबसे ज़बरदस्त कंपनीज में से एक है दुनिया में, तो ये तो आपका आंसर नहीं बनेगा। Financial constraints impacting five G roll out, हाँ जी ये बिल्कुल बन सकता है, पैसे की कमी है इनके पास, भारत की जो सब्सिडरी है वहाँ पे पैसा कमा नहीं पा रहे। इनएडिक्वेट गवर्नमेंट सपोर्ट ये भी हो सकता है, सरकार का सपोर्ट कम है। और प्रेडेटरी प्राइसिंग स्ट्रेटेजी ये भी हो सकता है, जियो और भारती की आपसी के जो जियोपोली है प्रेडेटरी प्राइसिंग उससे वो कर रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी समस्या यही है जी पैसा नहीं है इनके पास, और पैसा ये चार्ज कर नहीं पा रहे हैं कस्टमर से। पैसा दे दो इनको आज, ना इनको सपोर्ट की जरूरत है सरकार के, ना इनको प्राइसिंग की स्ट्रेटेजी से कोई फर्क पड़ता। ठीक है, तो आंसर आपका बन जाएगा यहाँ पे बी। अब कॉलम्स को मैच करेंगे। अच्छा, walk on eggshells and walk the walk, ये तो दोनों आती हैं आपको। वॉक the walk मतलब बात पे खरा उतरना, वॉक ऑन एगशेल्स मतलब बहुत केयरफुली आगे बढ़ना कि कहीं ऐसा ना हो आप किसी पार्टी को ऑफेंड कर दें। अंडे के छिलकों पे चल रहे हैं बिल्कुल अब बिना आवाज़ करते हुए, किसी को जगाएँगे नहीं, किसी को परेशान नहीं करेंगे। अंडे के छिलकों पड़े हैं रास्ते में, आपके रास्ते में, पर आप वहाँ से गुजर रहे हैं, ठीक है। तो किस बहुत फूंक फूंक के कदम रखना कि किसी को गुस्सा ना कर दें, वॉक ऑन एगशेल्स। अब ये सारे अपने मैच करेंगे कॉलम्स को, एक बार खुद से मैच करने की कोशिश कर लो, फिर आपका आंसर तो पता लगे ना आपको कितना सही है कितने गलत है। पॉज कर लो यहीं पे, ठीक है, खुद से कोशिश करना एक। जोड़ दूं सबको। अनब्रिडल्ड मतलब बेलगाम, जिसके ब्रिडल ना हो, जिसके लगाम ना हो। और बेलगाम का सिनोनिम कहाँ हुआ यहाँ पे? अनरिस्ट्रेंट। रिस्ट्रेंट का मतलब भी होता है लगाम, ठीक है। तो ये ब्रिडल मिल जाएगा इससे। बुलवर्क यानी किसी चीज़ का डिपेंडेबल सपोर्ट, इसको आप वो भी बोल सकते हैं किले के चारों तरफ की जो दीवार होती है जिसपे प्रोटेक्टिव बाउंड्री होती है, है ना। सपोर्ट या बाउंड्री को बोलते हैं प्रोटेक्टिव बाउंड्री को बुलवॉक। तो मैंने आपको बाउंड्री के लिए एक वर्ड बताया था, किले के चारों तरफ की रैम्पार्ट, ये इससे मिल जाएगा। सगैसिटी यानी समझदारी, अंडरस्टैंडिंग। तो सगैसिटी का मतलब हो गया जी एबिलिटी टू एनालाइज। एको यानी गूंजना, गूंजने के लिए सही वर्ड है रेजोनेट करना। प्रिकेरियस यानी रिस्की, रिस्की को आप अनस्टेबल और डेंजरस बोल सकते हैं। इम्ब्रेस यानी गले लगाना या अपनाना, अपनाने या गले लगाने को स्पाउज करना भी बोलते हैं। स्पाउज कर लिया यानी स्पाउज बना लिया, किसी को गले लगा लिया। इम्ब्रेस कर लिया, इसका मतलब भी गले लगा लिया। तो किसी भी चीज़ को गले लगाने, अपनाने के लिए, उससे नाता जोड़ने के लिए इम्ब्रेस और स्पाउस, इन दोनों वर्ड्स का यूज़ किया जाता है। स्पाउस क्या होता है? आपका हस्बैंड या आपकी वाइफ, आपका लाइफ पार्टनर आपका स्पाउस कहलाता है। लिंच पिन यानी सबसे डिपेंडेबल सपोर्ट, पहिए की धुरी, इसको की स्टोन भी बोलते हैं। बर्जन यानी फलना फूलना, प्रॉस्पर करना, थ्राइव करना, ब्लॉसम करना, ब्लूम करना। थ्राइव, प्रॉस्पर इसके सिनोनिम है बर्जन के। की स्टोन मैं वर्ड बता देता हूँ वो कैसे बना है। आपने कभी कभी ऐसे इस तरह के दरवाजे देखे होंगे, आ, मतलब एंट्रेंस पे, है ना, अक्सर आप पब्लिक प्लेसेस में देखना, बड़े बड़े सरकार ऐसे दरवाजे बनाती है। तो ये दरवाजे बनते कैसे हैं बीच वाले, ये बीच वाला हिस्सा कैसे टिका होता है? ये लकड़ी के नहीं है, ये वो है मतलब पत्थर के दरवाजे हैं, कंस्ट्रक्शन है ये। तो ये जो कंस्ट्रक्ट की कैसे जाती है, बीच का घुमावदार जो फेज है, तो ये जो बीच का घुमावदार फेज होता है ना, इसको दो हिस्सों में बनाया जाता है। पहले इतना बनाया जाता है, फिर इतना बनाया जाता है, और बीच में एक स्टोन लगाया जाता है जो इन दोनों को पकड़ के रखता है। इस स्टोन को बोलते हैं की स्टोन, ठीक है। तो ये इंजीनियरिंग से निकला है वर्ड की स्टोन, बिल्कुल वो वाला स्टोन जिसपे पूरा जो दरवाज़ा जो है या स्ट्रक्चर जो है टिकी होगी, ये वाला पत्थर। तो ये की स्टोन और इसीलिए लिंच पिन जो है एक दूसरे के सिनोनिम है। लिंच पिन में उस धुरी पे, उस एंगल पे जिस पे पहिया घूमता है, वो लिंच पिन कहलाती है। फीलिंग ले पा रहे हो ना इन वर्ड्स की, ये कैसे कनेक्टेड है अपने आपस में। दोनों की इंपॉर्टेंस सबसे ज़्यादा होती है किसी भी स्ट्रक्चर में, लिंच पिन और की स्टोन की। चलिए ईडियम्स हो गई आपकी। अब लास्ट में एरर्स को स्पॉट करना है। देखो एरर्स का मैं आपको खुद ही करने को देता हूँ और साथ में दे देता हूँ आपको मैं हिंट्स। फर्स्ट वाले में दो एरर्स मिलेंगी, तीन मिलेंगी एरर्स। पहली एरर मिलेगी अकिन नाम के वर्ड के बाद में, दूसरी एरर आपको मिलेगी इस वाले के अंदर, ठीक है, मतलब इस फ्रेजल वर्ब के अंदर। और तीसरी आपको मिलेगी इस फ्लक्चुएशंस वर्ड के आसपास। आसपास का मतलब है पहले या बाद में, ठीक है। तीनों एरर्स को ढूंढना। नौवें दसवें में दो एरर्स हैं। पहली एरर है आपको मिलेगी, आ, इस वर्ड के आसपास। तो ये कॉन्सेप्ट आपको करवाया हुआ मैंने, सीख के बाद में क्या लगाना है क्या नहीं लगाना। हालाँकि आज नहीं करवाया, लेकिन सबको आना चाहिए, बड़ा ही कॉमन सा कॉन्सेप्ट है। और दूसरी एरर आपको मिलनी चाहिए एक्टिविस्ट वर्ड जो है, इसकी करेक्ट वर्ब ढूंढोगे तो आपको दूसरी एरर मिल जाएगी, ठीक है। दूसरी एरर कहाँ मिलेगी? इस वर्ड, इस नाउन की, इस सब्जेक्ट की वर्ब को ढूंढते हुए आपको दूसरी एरर मिल जाएगी। लास्ट के जो क्वेश्चन हैं इनके आंसर डाल दिए कमेंट्स में, चेक करो, वहाँ से मैच करो। आउट ऑफ टेन कितने मार्क्स मिले ये भी बताना। क्लास अच्छी लग रही है, मीनिंगफुल लग रही है, शेयर करो, लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। प्यार मिलता है तब तक मैं सीरीज़ को बना पाता हूँ। जिस सीरीज़ पे ज़्यादा प्यार मिलेगा मैं तो वही क्लास बनाऊँगा ना। तो आपका प्यार बड़ा इंपॉर्टेंट है इन क्लासेस को मेहनत के साथ जो बनाया जाता है और आपके लिए लाया जाता है। Until then.